तो हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही important topic that is prescription के बारे में, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है homoeopathic pharmacy में। तो मैं यहाँ पे जितने भी पॉइंट्स बता रहा हूँ, अगर आप उतने पढ़ के जाओ तो आपको फुल मार्क्स आएंगे और प्रेस्क्रिप्शन के बारे में आपको पूरा डिटेल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। इस पार्ट में मैं प्रेस्क्रिप्शन के बारे में बता रहा हूँ बेसिक पॉइंट। नेक्स्ट वीडियो में मैं नॉर्म्स एंड फॉर्म बताऊंगा, फिर अगले वीडियो में merit the merits of prescription बताऊंगा और फिर लास्ट में बताऊंगा प्रेस्क्रिप्शन लिखा कैसे जाता है लिक्विड फॉर्म में, सॉलिड फॉर्म में, 50 मिलीसीमेंस स्केल में। तो बने रहिए वीडियो के साथ और देखते रहिए। सो प्रेस्क्रिप्शन स्टार्ट करते हैं। सो पहले तो डेफिनेशन पूछा जाएगा कि what is prescription, तो आपको क्या लिखना है, जो मैं बता रहा हूँ वही लिखना है, ठीक है। पहले लिखना है it is a written document, ठीक है, वो एक लिखित डॉक्यूमेंट है, written document given by the doctor to the pharmacist. Doctor देता है फार्मासिस्ट को एक written document. Now it contains instructions to the pharmacist regarding preparation of the medicine, ठीक है। हम लोग जब पार्ट्स डिस्क्राइब करेंगे प्रिस्क्रिप्शन के पार्ट, तब हम लोग को पता चलेगा क्या क्या पार्ट्स होते हैं और उसमें ये सब चीज़ें आएगा। तब तक के लिए डेफिनेशन ज़रूर याद करिए ये। It contain instruction to the pharmacist regarding preparation of medicine, तो ये दो पॉइंट हो गया, ठीक है। अब नेक्स्ट पॉइंट में आपको लिखना है कि it also contains instructions to the patient. पहले फार्मासिस्ट को था, अब पेशेंट को भी है, regarding when to take the medicine, कब उसे मेडिसिन लेना चाहिए, how to take the medicine, कैसे मेडिसिन लेना चाहिए, when to report, वापस जो है फिजिशियन के पास पेशेंट को कब जाना चाहिए, एंड लैब इन्वेस्टिगेशंस मीन्स अगर कोई टेस्ट फिजिशियन ने लिखा है उसके रिगार्डिंग भी जितने इंस्ट्रक्शंस है वो पेशेंट को मिलेगा डॉक्टर के थ्रू। तो ये तीन पॉइंट जो था उसे ही पूरे डेफिनेशन लिखने के बाद 5 मार्क्स का डेफिनेशन ऑफ प्रिस्क्रिप्शन में आपको मैक्सिमम मार्क्स मिलेगा। नाउ बात करते हैं पार्ट्स ऑफ प्रिस्क्रिप्शन, ठीक है। ये प्रिस्क्रिप्शन पार्ट पूरे 20 मार्क्स के आते हैं एग्जाम में। सो मैं जितना बता रहा हूँ अगर पूरा पढ़ के जाइएगा 20 में आपको मैक्सिमम मार्क्स मिलेगा, ठीक है। पार्ट्स ऑफ प्रिस्क्रिप्शन के बारे में देख लेते हैं। तो आपको लिखना है पार्ट्स ऑफ प्रिस्क्रिप्शन 4 पार्ट की होती है, ठीक है। तो पहली पार्ट होगी सुपरस्क्रिप्शन, सुपरस्क्रिप्शन होगी पहली पार्ट, then होगी इंस्क्रिप्शन, then होगी सब्सक्रिप्शन एंड then होगी सिग्नेचर। तो ये 4 पार्ट्स हो गई। अब बात करते हैं कि इन पार्ट्स में क्या-क्या आती हैं, क्या-क्या चीज़ें लिखनी रहती हैं। तो अब आप लिखेंगे कि सुपरस्क्रिप्शन जो पहली पार्ट है, it contains, आपको पार्ट वाइज ही लिखना है, ये फर्स्ट आएगी, ये सेकंड आएगी, ये थर्ड आएगी, फोर्थ आएगी। अगर आपके इसके, आपने इसके सीक्वेंस में गड़बड़ किया तो समझो आप गए, आपका मार्क्स फुल कट, ठीक है। सो, uh, सुपरस्क्रिप्शन में क्या आता है, पहले आता है फॉर, आपको लिखना है फॉर, ओके। फिर नीचे से स्टार्ट होगा, मैं बताऊंगा, uh, उसका पैटर्न, पहले क्या-क्या आता है वो आपको जाना ज़रूरी है। तो पहले फॉर आता है, ठीक है। फॉर किस लिए लिखा जाता है, फॉर स्टार्टिंग में लिखा जाता है फॉर। उसके बाद आप नीचे लिखेंगे नेम, फिर एज, फिर सेक्स, ये सारे पेशेंट का लिखना है, name, age, sex, address, occupation, ठीक है, ये सारे पेशेंट के होंगे। और लास्ट में आर एक्स लिखना है, ठीक है। सुपरस्क्रिप्शन शुरू होगा फॉर से, एंड होगा आर एक्स से। आर एक्स मतलब क्या होता है, देखिए आर एक्स जो है उसका मीन मतलब होता है टू टेक, ठीक है, ये एक एब्रीविएशन यूज़ है।
ये एक एब्रीविएशन यूज़ किया जाता है प्रिस्क्रिप्शन में। और ये जो एक्स दिख रहा है it represents a relic, a prayer to the Jupiter god, ठीक है। तो ये आर एक्स हो गया। ये तो आपका सुपरस्क्रिप्शन में सात पार्ट हो गए टोटल, ठीक है। आपको ये सब लिखना है, सुपरस्क्रिप्शन खत्म हो गया। अब बात करते हैं नेक्स्ट पार्ट, it is inscription में। अब इसमें मेनली जो फिजिशियन प्रेस्क्राइब करता है व्हीकल और मेडिसिन वही है। तो अब इसमें कैसे लिखा जाता है, it contains first of all the name of the medicine, then the potency of the medicine, then the quantity of medicine. यानी कि मान लीजिए पेशेंट ने लिखा बेलाडोना थर्टी एक्स, ठीक है, टेन एम एल ऐसे करके, तो ये हो जाएगा। अब उसके बाद क्या होगा, name and quantity of the vehicle, like globules में देना है या शुगर ऑफ मिल्क में देना है या प्यूरिफाइड वाटर में देना है, वो चीज़ आ जाएगा। तो इंस्क्रिप्शन में ये पाँच पॉइंट आएंगे, ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। अब बात करते हैं सब्सक्रिप्शन के बारे में। तो subscription contains directions to the pharmacist, मतलब जो फिजिशियन है उसने तो लिख दिया कि क्या-क्या मेडिसिन और क्या-क्या व्हीकल हो गए। अब सब्सक्रिप्शन पार्ट जो होता है नेक्स्ट पार्ट, उसमें वो लिखेगा, फार्मासिस्ट को डायरेक्शन देगा कि कैसे उसको प्रिपेयर करना है, या मतलब शुगर ऑफ मिल्क में उसे मिलाना है, किस तरीके से मिलाना है, कितना क्वांटिटी देना है, कितना ड्रॉप देना है, कितना मार्क्स लगाना है, किस फाइल में देना है, ये सारे डायरेक्शंस उसे सब्सक्रिप्शन में फिजिशियन लिखेगा जो कि फार्मासिस्ट देखेगा, ठीक है। अब लास्ट पार्ट में आते हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, सिग्नेचर। इसके बिना जो प्रिस्क्रिप्शन वो अधूरा है। तो सिग्नेचर जो है वो लीगल पार्ट ऑफ प्रिस्क्रिप्शन होता है, ठीक है। बहुत बार आपसे पूछा जाए कि लीगल पार्ट ऑफ प्रिस्क्रिप्शन क्या होता है, तो आपको बोलना होगा सिग्नेचर। इसका डिटेल वीडियो मैं बनाऊंगा आ, ये प्रिस्क्रिप्शन खत्म होने के बाद। सो सिग्नेचर में क्या रहता है, so it contains instructions and advice to patient. अब पेशेंट को इंस्ट्रक्शन मिलेगा डॉक्टर के थ्रू, क्या क्या मिल सकता है, जैसे कब खाना है आपको, कब क्या लेना है, क्या क्या आपको टेस्ट करवाना है और वापस फिजिशियन से कितने दिन बाद मिलना है, ये सारे instruction advice to the patient, diet क्या क्या फॉलो करना है, क्या क्या नहीं खाना है, ये सारे इंस्ट्रक्शंस एंड एडवाइस पेशेंट को मिलेगा फिजिशियन के थ्रू, ठीक है। अब उसमें सिग्नेचर, नेक्स्ट पार्ट है सिग्नेचर ऑफ द फिजिशियन रहेगा, इसे ही कहते हैं मेनली। तो सिग्नेचर ऑफ द फिजिशियन रहेगा, फिजिशियन अपना साइन करेगा, फिर सिग्नेचर, फिर registration number of the physician, physician registration number अपना डालेगा ताकि लोगों को पता चल सके कि हाँ ये जो है एक जेन्युइन डॉक्टर है, एक क्वैक डॉक्टर, एक झोला छाप डॉक्टर नहीं है, ठीक है। Registration number central council of India या जो जो आ, मतलब जहाँ से मिलता है, सेंटर के करना है या स्टेट का करना है, वो आपको हेल्थ मिनिस्ट्री से मिलता है। तो ये हो गया। और लास्ट में डेट के किस दिन पेशेंट को चेकअप हो रहा है, किस दिन पेशेंट ने अटेंड किया है फिजिशियन को, तो ये साढ़े चार जो चीज़ें हैं ये सिग्नेचर में आएंगी। तो हो गया आपका प्रिस्क्रिप्शन ख़त्म। द प्रिस्क्रिप्शन की पूरी फिफ्टीन मार्क्स की ये क्वेश्चन हो गई, और पाँच मार्क्स में आपका नॉर्म्स फॉर्म्स आ सकता है, और टेन मार्क्स का prescription writing भी आता है, तो वो मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। ये अच्छे से पढ़ लीजिए, आपके मार्क्स कहीं नहीं जा रहे, मैक्सिमम मार्क्स आपको मिलेंगे। And subscribe for the YouTube channel, our YouTube channel for more and best interesting videos like this. Thank you.